सब्सक्राइब करें तो यहां से साइचेन को निकाल करना है तो वापस बचना नाम की नहीं बड़ा मुस्किल हो रहा आगे चलने में और एक ही मेगी तो इसी शाज हमारा गुजारा होगा हलो गुड बॉर्णिंग नमस्कार खमा गणी दो दिन से हम लोग गुर्दार में रुके रहे थे पहले जो रुके थे भापे 500 रुपे के रूम में रुके रहे थे अभी हमें यहां पे ऊपर यह है एक कॉमन हॉल है जहां पर रुके थे अभी आए हम लोग चाय पीने के आज लगातार तीन चार दिनों के बाद पूरी देवताम पे महरबान हुए है और कड़क धूप निकाली है तो देख सकते हैं मैंने जुगाड करके ऐसे दो साइकलों के बीच में रसी बांद के बीच में उनीचे जा रहा था तो मैं लकड़ी लगाई है और यहां पर सारे तोरे से मोझे सुखने और यह तोल्या सुखना बाकी गलब्स है और यह हमारी साइकल कंप्लीटी रेड़ी है आगे बढ़ने के लिए और अभी वहां सामने देख सकते हैं वहां पर एक धाबा जो की पचास पर में खाना खिला रहा है वी पूरी प्लेट है तो चलते हैं व और यहां पर सब्जी आ चुकिए पत्ता गोभी की लंच कंप्लीट हो गया और मैं लंच करी रहा था तभी में पास से कॉल आता है एक हमारे साइकलिस है रभी बाबू वह आगे चले गया है तो उनका कॉल आया कि आगे लेंस्लाइड हो रहा का इस वज़े से रास्ता जाम है तो अभी हम लोगों को बोला थोड़ा देर से निकलना था अभी हम यहीं पर बेट कर रहे है साइकल हमारी सारी कंप्लीटी पैक है इनकी भी रेडी हो चुकी थी तो सबको एक बार के लिए रोग दिया गया है ताकि जैसे रस्ता खुलेगा तो उदर से कॉल आ जाएगर और हम लोग इदर से निकल जाएंगे उपर से हम लोग इदर से आ रहे है पटनी टॉप से और इदर नीचे जा रहे है वरामबन की और और फिलाल देख सकते हैं मैं भी रेडी हूं कप्लीटली और अभी फिलाल निकलते हैं सिधार रामबन की और मिलते हैं सिधार रामबन म तक आपढ़े के लिए तेना लंबा लगवग एक दो किलो मेटर का ट्रैफीक है और जिसी भी लगए यहाँ पर लेंडश्लाइड हो रखा इस वजह पूरा रास्ता जाम हो रखाए इसलिकी बारे में रवी बताया था कि यहां पर रास्ता कैसे हम लोगों का साइकल है यहाँ तो कि हम लोग निकल जाए बाकि आगे वहां पहुंचने के बाद पता चलेगा का आगे क्या सीने कि आप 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 पीचित किलोमेटर रही है है जेक सकते हैं बड़ी मुश्किलों का सामना करते हुए हैवी ट्रैफिक सब्सक्राइब निकाल पाला है रोड बहुत ज़्यादा स्लिप्री और खीना है इस वाजे से खोड़ा सा रिस्क है मुझे यास निकल पाए हम दो मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है क्योंकि ब्रेक नहीं लगे तो सीजा किसी ने किसी गाड़ी में जाके घुषना हो कि इससे कितना आगे और रहे हैं कि तो रहे हैं कि इस देख सकते हो यहां पर कितना ज्यादा डस टोड़ रहा है अभी अंडर कंस्रेक्टेड है और हमें जो रूट डायवर्ट करके आना पड़ा था वो और भी ज्यादा खराब था यहां पर देख सकते हो इतना लैंड स्लाइड होता है कि हमेशा जैसी भी और बी आरो हमेशा काम पर लगा ही रहता है आज का पूरा रोड दुखा पूरा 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 ओफ रोडिंग अधिए अधिश्वाला था तो आज बहुत ही ज्यादा चलाने में आलत खराब है और टाफ रोड है एक तरीके से बहुत जादा था बाइसाब मिले हैं इसे हमारी मुलाकात पिछले साल जब मैं यहां से ओल इंडिया ट्रिप कर रहा था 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 अभी इंडिया टु सिंगा बहुत कुछी हुई कि बंदा एक साल में इंडिया टूर किया पहले अभी आपका टूर इंडिया टूर सिंगपूर का बहुत बंदे को देखके कि बंदा बार-बार मिल रहा है यह चीज होती है ठैक्यू सो मच और यहां से सर में इस पेशली यहां पर लेकिया है और यह ड साहिद सतीश वर आपका सामने जो जा रहा है वो रोड था एनच 44 अमने जाना था उस रोड से यहां से लगातार बारिश होई इसके वज़े से वहां से उपर से पत्थर किर रहें जिस वज़े से उस साइड जाने नहीं दे रहें तो हमें रूट करके इस रूट पर इसके से एक रोड जा रही है तो उसके सारे जाना पड़ रहा है और यहां पर देख सकते हो कितना खूब सुरत बाज उड़ रहे हैं और बहुत ज़्यादा मस्त लग रहा है इनका पाउं की क्या अलत हो रखी पूरा जूता मट से क्लियरली भर चुका है क्योंकि रास्ते में जो अब लेंट साइड उसके सफूरा की टर रहा था और अभी हम लोग एक रावे पर रुके हैं यहां पर हमारे साइकल खड़ी है जा तो सिंगापोर और यहां पर हमने लिया है एक टीब्रेक अभी रुके है थोड़ा सा बेग लेने के लिए और हालत देख सकते हो यह पूरे सब्सक्राइब कर रहे हैं तो रामन से थोड़ा सागे चलने के साथ ही यह पहला टनल है जो कि यह उपन हो चुका अभी पिछली बार में जब यहां से निकला तो मुझे इस रास्ते से होते वे निकलना पड़ा था उपर कियो और इस बार जो है यह टनल बंके रेडी हो चुका है यहां से गाड़े आ जा रही है तो हम लोग भी चलते हैं इस टनल के अंदर से हलो दोस्तों बुटीवनिंग अभी हम रुके थे हैं हमारी साइकिल खड़ी है यहां पर और यह मस्ती लोकेशन मिली थी यहां पर अबने रुपने का तो सोचा था लेकिन हमारे पास पानी की कमी थी हमारे दुनों का पानी नहीं था इसलिए हम लोग यहां इस जगा पर कै इनमिक है बहुत ही ब्यूटीफुल है तो इस ब्यूटीफुल लोकेशन को छोड़के जाना पड़ रहा है विकाज अब हमारे पास पानी नहीं है इस बोटल में भी पानी बिलकुल इतना सा है और यह पूरी बोटल खाली है और यहां पर यह हमारी कुछ प्यारी सी साइकि खड़ी है जास्ते में अभी मिला है एक प्यारा सा जर्णा जहांकि उपर से पानी आ रहा है के फाड से तो हम लोग यहां पे पानी भरने के लिए रुके हैं रोबिन कोल और आपका सर वरुन संके तरफ से ही चाय है और सर का काम है एडवेंचर स्पोर्स का इविनिंग हो चुके और यह बहुत ही ज्यादा खुक्तुर नजारा है यहां से और यह हमारी रोड है जो सीधी जा रहे है आगे स्रीनगर की और बन्याल रुकने का प्लान है हमारा और यहां पर हमारी साइकिल खड़े यह भाई मिले हमारे राजस्तान के जैपूर के अपका नाम भाई राहू और यह इनकी साइकिल है अभी का स्रीनगर स्रीनगर कास्मीड तो भाई कर रहे है का स्मीर टुकन्या कुमारी और आपका कोई यूट्यूब बगर है इनका यूट्यूब है राहूल विश्नावत के नाम से आप इने जाके फूर सपोर्ट करें अपने भाई हैं यहा दोने खाने की विव्यासा कर दिये केंटीन में उनको बोल दिया तो सुबह और अभी का दोनों का खाना पीना भी हो जाएगा तो फाइनली हमारा अरेंजमेंट एकदम बढ़िया हो गया है और यहां पर देख सकते हो यह मैं और अभेबाबु का और यहां पर अपना बेड ल कारा है हमारे से सामने जने आल रही हूं जैसे में बहर निकल Hey Do « देख भी वी साथ कर्णा में तो मैं कुपड़ा लेता हूँ और इसे साप करने लग जाएसए अभी इसे फिनीश करते हैं फिर निकलेंगे आगी और आज की राइड स्टार्ट करेंगे न आ कश्मीर की वादियों में वसा वहाँ यह हमारा तिरंगा जो किसे और चार चांद लगा रहा है फिलाल चलते हैं सिधा टनल के अंदर और मिकलेंगे आगए सिधा बढ़ियाल होते वे स्रीनगर कियों यह सुरंग है जिसके अंदर से हम लोग गुजर रहे हैं लास्टम जब मैं आया था यह सुरंग चालू नहीं थी यह टनल बंद थे उसमें अभी हाल फिलार में ही चालू हुई है तो यहां से गाड़े जा रहे हैं बहुत ही जाना शोर हो रहा है आवाज बहुत कम सुनाई द आज मौसम बड़ा सुहाना है वही अंदाज है यहां पर अपनी साइकल खड़ी करी है और अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं यहां से एक बहुत ही खतरनात वियू आ रहा है तो वह आपको दिखाने के लिए पानी इतना उपर से उफान बारते गिर रहा है ना कहां से देश फोड़ी सी ते जो गए थी इसलिए मैंने उनको डाल दिया मौसम थोड़ा से बिगड़ चुका है और यहां पर हमारे साइकल थड़ी है पूरी बेग चुके एभी ट्रैफिक सामने यह नदी यह तीनों का इतना बहतरी नहीं के मज़ा आ जा रहा ट्रैवल करने में यहां पर एक ट्रैक वाले ने इतना तेजी से लाया का पूरे कपड़े गंदे कर दिया है देख सकते हैं यहां पर यह कपड़े और यह बहुत ही ज्यादा टाफ रोड है कीचर मट से भरावा स्लिपरी रोड है बड़ा मुस्की लो रहा आगे चलने में लेकिन फिर भी हम रुकने वालों में से नहीं है तो अभी चलेंगे आगे इस तरीके से कीचड़ पत्थर सब चीजे नीचे गिर रही धर बहुत ही तेज बहा हो जाता पानी का यहां पर सामने टनल का का चल रहा है नजारा तो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है लेकिन उतनी ही ज्यादा डेंजरस भी एक टी ब्रेक के लिए रुके हैं और यहां पर हमारे रवी वागू की चुपी के आ चुके हैं और यहां पर यह दुकान है जहां पर हम लोग चाए पीने वाने और यह ज़दे थंडे मौसम गर्मा-गर्मचाय आ चुकी है बणियाल में जाप मेरे हातों ग्यारत ऐसी हो रखी है कि काम करना बंद हो चुके हैं इतनी ज्यादा ठंड है कि मैं यहां पर ऐसे रखके ब्रेक लगाने में भी हातों में दर्द हो रहा हैं मौसम देख सकते हो बहुत मंदीर है और यहां पर हमारी साइकल लग चैर यहां पर इस अन्हों के लिए German कट करते हैं तो कुछ बच्चे आए थे हमसे क्या नाम है आपका हैसान आपका वंस और तीनों साइकलिंग भी करते हैं यह देख सो कि एक इनकी साइकल यहां पर है यह है फायरफॉक्स की और वो है हीरो की तीनों साइकल राइड करते हैं इस उमर में यह मुझे देख के काफी अच्छा लगा और ऐसे ही आप सब को यहां पर देख सकते हो अज सुबह सुबह बारिश इतना तेज है को ओले गिरने चालू हो गया है वहां पर देख सकते हो यह वाइट वाइट फोर सर पूरा ओलो से भर गया है आगे कमंदीर का परीश है तो इसलिए आज यहीं पर होल्ड करते हैं हमारा लंच आ जुका है बारा बचकर 57 मिनिट पर लंच कर रहे हैं यहां लंच में हमारे पास दान चाओल और यहां पर चोखा है और यहां पर पापड है विय विसाल भाई और यह रवी बाबू कहय थे एक अंकल आयए थे हम पर फूजा करने के लिए वो हमें मिले और हमसे पूचा है हम आप ऐसे यहां पूरा खेती है और यहां पर यह लोग छोटी-छोटी खेती करते हैं इस तरीके से पानी भर के क्यारी टाइब में चोटी-छोटी पार्टिसन्स पें अब हम लोग यहां पर घूमरे पूरा आसपास कई दिया थिए प्यारे बच्चे में ले जोकि विजह अपना पूरा बन्याल जो है मार्केट खाउ। और सब चीजे दिखा रहे हैं यहां से यहां से देखते कि इतना खुब्सूरत नजारा है जोकी देखते ही बनता है आड़ी पर चटके आया है एक चोटु भाई साब लेकर आए है यहां से सीटी का इतना खुपसूरत व्यूंड देख सेटी काम लोग देख सकते हैं वहां पर देख सकते हैं शी लोड तीवी और यह पूरा बनियाल का कुपसूरत सा व्यू ए रैक थोड़ा सा ठफ था जबते हैं यहां पे अपने बनियाल को रेकुष तो अभी रही हम लोग लेने के लिए हम एक नहीं है इस पर नहीं है यह मेरे वालिट से यह अपने पैमेंट करने के सोच रहाता लेकिन सब्सक्राइब यह प्रोग्रम तो इसना भी दे दिया है और यह हमारा वालेट सेफ हो चुका है यह हमारे मास्टर सेफ जो की चाय बनारे अब देखते हैं चाय बनेगी उसके बाद टेस्ट करेंगे तो पदाएंगे कैसी बनाई ही इनोंने चाय और आज का खाना हमारा यह पारले जी और एक कि मेगी तो इसे साथ हमारा गुजारा होगा है अब करेंगे ज्यादा मैं रिव्यू नहीं दोंगा लेकिन खाने लायक है